पुष्कर में नाबालिग युवती के साथ गैंग रैप का सनसनीखेज मामला सामने आने के बाद तीर्थ नगरी पुष्कर पर फिर एक बदनुमा दाग लग गया। पीड़िता ने पुष्कर थाने में एक महिला सहित आठ लोगों के खिलाफ नामजद मुकदमा दर्ज कराया। पुलिस ने युवती का मेडिकल मुआयना कराकर आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है। पुलिस को दी गई शिकायत में पीड़िता ने बताया कि मंगलवार सुबह वह लकड़ियां बीनने बूढ़ा पुष्कर रोड पर गई थी, तभी बोलेरो में सवार युवक उसे जबरन गाड़ी में बिठाकर अजमेर की तरफ ले गए। आरोपी ने रात भर उसे अजमेर के ही किसी अज्ञात स्थान पर बंधक बनाकर रखा और उसके साथ दुष्कर्म किया। पीड़िता ने आरोपियों में से नवल और टोनू नामक दो युवकों पर रैप करने और नेमीचंद, हीरा, लखन, रामकिशोर और पूजा के खिलाफ उसे बंधक बनाए रखने में सहयोग करने का मामला दर्ज कराया। सभी आरोपी सांसी बताए जा रहे हैं, जिनमें पुष्कर के अलावा अजमेर के भी दो युवक शामिल हैं। सीओ ग्रामीण भगवान सिंह और सीआई रमेश सिनसिनवार ने घटना स्थल का मौका मुआयना कर आरोपियों की धरपकड़ के लिए टीमों का गठन कर दिया है। एएसआई शक्ति सिंह के नेतृत्व में पुलिस ने आरोपियों की तलाश तेज कर दी है।
नाबालिग बालिका जो सत्रह वर्ष की उम्र है, उसने एक रिपोर्ट कल रात को पुष्कर थाने पे दी थी कि मैं कल दिन में दस बजे के आसपास लकड़ियां बीनने के लिए जंगल में गई थी। बूढ़ा पुष्कर रोड पे एक बोलेरो गाड़ी आई जिसमें उसने नामजद रिपोर्ट दी है सांसी जाति के व्यक्तियों के बारे में कि पाँच छः जने थे और मुझे जबरन उस गाड़ी में डाल दिया और अजमेर की तरफ ले गए। और रात को उनमें से दो लड़कों ने मेरे साथ में गैंग रेप किया है और जिस संबंध में हमने प्रकरण दर्ज कर लिया है। आज मैंने मौका मुआयना किया है और बालिका का मेडिकल मुआयना करने के लिए चिकित्सालय भेजा गया है।
मैं ना लकड़ी लेने को गई थी वहाँ बूढ़ा पुष्कर रास्ते पर, जो है ना मैं लकड़ी लेके दस बज रही थी, मैं पानी लेने के लिए चल गई थी। जो गाड़ी आ रही थी, जो मुझे वो हाथ पकड़ के बोतल नीचे पटक के मुझे गाड़ी में बिठा दिया। एक तो नेमी चंद था, एक हीरा थी, लखन था, टोनू था और रामकिशोर था, नवल था, पूजा थी, ये इतने जने थे। मुझे कमरे में बांध दिया था। पहले ठोनू आया था मेरे साथ में, गलत काम किया उसने, रेप किया मेरे साथ में। फिर नवल आया था, फिर नवल ने भी किया था मेरे साथ में रेप, इन दोनों ने।
ये कहाँ पे किया था इन्होंने?
अजमेर में हुआ इन्हीं के रामकिशोर के घर पे।
चंद्रबरदाई नगर में रहने वाले ओम प्रकाश की गुमशुदगी 23 मार्च को रामगंज थाने में दर्ज कराई गई थी। उसके बाद से गुमशुदा ओम प्रकाश की पत्नी और रेगर समाज के लोग जिला प्रशासन और पुलिस पर लगातार दबाव बनाए हुए थे, लेकिन पुलिस को कोई सफलता हाथ नहीं लग रही थी। शुक्रवार को हिरासत में लिए गए एक संदिग्ध आरोपी की निशानदेही पर बाड़ी नदी से ओम प्रकाश की जली हुई लाश बरामद कर ली गई। इस मौके पर SP Mahendra Chaudhary, ASP Praveen Jain, IPS Gaurav Yadav, Ramganj थाना प्रभारी नानूराम, गंज थाना प्रभारी करण सिंह सहित पुलिस जाब्ता तैनात रहा। पुलिस ने खबर लिखे जाने तक आरोपी का खुलासा नहीं किया।